सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो स्वागत करता हूं मैं आपका अपने गेमिंग चैनल में जिसका नाम है GAME BOY। और आज हम एक नई SURVIVAL GAME खेलने जा रहे हैं जो है मारूंड। मारूंड एक SURVIVAL GAME है जो कि जंगल बेस के ऊपर है और मुझे ना यहाँ पर सर्वाइव करना है, मतलब अपने लिए खाने पीने की चीज़ें ढूंढनी है, अपने लिए घर वगैरह बनाना है। तो देखते हैं कि हम कैसे इस गेम में सर्वाइव करेंगे। Let's go start करते हैं। मैं भी ये गेम ना फर्स्ट टाइम खेलने जा रहा हूँ और देखते हैं कैसे होने वाली है ये गेम। तो गाइस इस गेम में ना अलग-अलग मैप है, जैसे कि इसमें जंगल मैप है, आइलैंड मैप है, अफ्रीका मैप है और भी बहुत सारे मैप है जो कि हम स्टेप बाय स्टेप खेलेंगे। बट अभी है अपनी ट्रेनिंग, तो सबसे पहले अपने को ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी कि हमें जंगल में और इन सारे मैपों में कैसे सर्वाइव करना है। अपनी गेम स्टार्ट हो चुकी है और इस गेम में जो अपने कैरेक्टर का नाम है उसका नाम है एड। और बाकी अभी हमें ये कुछ बता रहा है, मैं पढ़ लूँ। ओके तो गाइस सबसे पहले हमें बनाना है कैंप। साइड में लिखा आ रहा है मुझे जो जो करना है, गेट ए 18 बिग लीव। अपने को 18 बिग लीव ढूंढ के लानी है, तो चलो ढूंढते हैं। पता नहीं अपने को बिग लीव कहाँ मिलेगी, ढूंढनी पड़ेगी। मैं पहचानता भी नहीं यार कि ओह ये रही बिग लीफ। तो अभी अपना ट्रेनिंग मोड है, तो अपने आगे एक एरो आ रहा है, अगर वो एरो जहाँ पर भी जाएगा ना हमें वो चीज़ मिल जाएगी। तो वैसे हमें बिग लीफ मिल चुकी है अपना कैंप बनाने के लिए। और देखते हैं अपने को बिग लीफ के अलावा और क्या चाहिए। अपने को 18 बिग लीफ मिल गई और अब हमें चाहिए 4 रेटन्स। ये रेटन्स क्या होते हैं? खैर अपने पास एरो है तो उसी एरो को हम फॉलो करते हुए जाएंगे। ट्रेनिंग मोड का एक फ़ायदा तो है कि अपने को ना यहाँ पर सामान की नॉलेज हो जाएगी कि क्या क्या सामान है। खैर ये है रेटन्स, ये कुछ रस्सी टाइप है, शायद ये कैंप को जो हम बनाएंगे उसके बांधने के काम आता होगा। तो अपने को चाहिए 4 रेटन्स। अपने को मिल चुके हैं 4 रेटन्स। तो अब क्या करना है, you need to build. Okay तो हमें कैंप बनाने के बारे में कुछ कह रहा है। ऑलराइट गाइस, तो ये हमें कह रहा है कि हमें कैंप जो है ना वो वाटर के पास बनाना चाहिए। और अब अपने को चाहिए 4 सॉलिड वुड। तो ये सॉलिड वुड यही है क्या? ये नहीं है यार, अपने को ये एरो को फॉलो करते हुए जाना है। ओके तो ये है, अरे यार वही तो थी सॉलिड वुड। इतनी सारी सॉलिड वुड वहां पर पड़ी थी और ये एरो हमें देखो कहाँ लेकर आया है। ओ तो हमें ये सॉलिड वुड को यहाँ रखना है। सही है यार, सही है। मतलब अपने को शायद कितनी सॉलिड वुड चाहिए थी, ये मैं कहाँ रखूँ यार, ये निशान के ऊपर रखनी है, बट ये तो ये सेट नहीं बैठ रही है, उधर जा रही है। अच्छा मेरा मुँह उस तरफ है तो वो उधर ही रखेगा ना, जाएगा ना। ओह नाइस, हो गया काम। मटेरियल आर रेडी नया बिल्ड ए कैंप, यानी कि अपने पास सारा मटेरियल है तो अब हम आराम से कैंप बिल्ड कर सकते हैं। बट कैसे? ओके तो अपने को इस ऑप्शन के ऊपर जाना है, बिल्ड ए कैंप पे।
ये है ग्रीन शेक यानी कि कैंप। तो इसको बनाने के लिए अपने पास पाँच सॉलिड वुड है, अट्ठारह लीव्स है और चार रेटन्स है। तो चलो इसे मेक कर देते हैं। और एक चीज़ और गाइस, जब हम ये कैंप बनाएंगे तो इसमें अपना फूड लेवल और वाटर लेवल दोनों कम होंगे, यानी कि अपनी एनर्जी कम होगी। थोड़ा रियलिस्टिक गेम ज़्यादा नहीं बना दिया ये। तो अब बिना कोई देरी के अपना ग्रीन शैक बना लेते हैं। ये तो नज़र ही नहीं आ रहा अपना कैंप, थोड़ा इधर लाना पड़ेगा मुझे। नहीं नहीं, यहाँ पर, यहाँ पर बना लेते हैं, या थोड़ा पीछे, पीछे भी ठीक है। मैंने पीछे ही बिल्ड कर दिया अपना कैंप। तो गाइस अपना कैंप तैयार हो चुका है। ये देखो कितना मस्त लग रहा है, इसके अंदर हम सो भी सकते हैं क्या? अब क्या कह रहा है, go to the pond to drink water. Okay, तो अब हम ना पॉन्ड यानी कि तालाब के अंदर जाके पानी भी पी सकते हैं, पर देखते हैं कैसे पीना है अपने को पानी। ओके, तो ये पानी वाटर का साइन आ चुका है, मुझे इस वाटर वाले साइन पे ही क्लिक करना है। तो मैं पहली बार देख रहा हूँ कि किसी SURVIVAL GAME के अंदर पानी पीना इतना इजी भी हो सकता है। नाइस, ये अच्छा लगा मुझे। और अब ये क्या करने को कह रहा है अपने को, पिक अप ए स्टोन। हमें स्टोन उठाने हैं, पर क्यों? खैर देख लेते हैं क्यों उठाने हैं। और ये रहे स्टोन, उठाते हैं इन स्टोनों को हम। और ये स्टोन कहाँ पे कलेक्ट हो रहे हैं भाई? बस हो गए स्टोन, यही दो उठाने थे अपने को। और अब क्या, ओ catch a frog, catch a frog मतलब ओ समझ गया, ये हमें हंटिंग यानी कि शिकार के बारे में बता रहा है कि हम कैसे इन फ्रॉग का शिकार करके अपना फूड कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये अच्छी चीज़ है, ये सीख लेनी चाहिए अपने को। तो मुझे बस इस स्टोन से ना इस फ्रॉग को मारना है, बट अपना जो एम है ना वो सही लगे, ये कहीं भाग ना जाए यार। ओह नाइस, यस मैंने कर दिखाया। और अब इस फ्रॉग को लेते हैं हम। ओ अपने को फ्रॉग मीट मिल गया है। और गाइस अब ये कह रहा है कि इस स्टोन से ना किसी बर्ड को मारो, तो मार लेते हैं भाई बर्ड को, पर मारना कैसे है? ओके, तो हमें इस साइड में दिखा रहा है कि हमें बर्ड मारनी कैसे है अपने को। ओ मिल गई अपने को बर्ड, अपने को बस इस बर्ड्स को मारना है। पर ये लग तो जाएगा ना भाई, ये बहुत ऊंची है और अपना नहीं यार, अपनी इससे एनर्जी भी कम हो रही है, मतलब पत्थर मारने से भी अपनी एनर्जी कम होगी। तो दोबारा इस पत्थर को उठाते हैं और ट्राई करते हैं। तो मुझे यहाँ पर आकर मारनी है, तो ये शायद लग जाएगी इसको। ट्राई करते हैं यार। तो मुझे इसके नीचे एकदम आके थोड़ा ऊंचा करके मारना है इसे। ओ ये उड़ गई भाई। और यार खा मैं खा अपनी एनर्जी वेस्ट हो रही है। वैसे रात होने वाली है तो मुझे अपने कैंप के पास ही चलना चाहिए, वहाँ पर हम आराम से सो भी सकते हैं।
और अब हमें अपने कैंप के पास फायर, फायर क्या करनी है, get a solid stick. Okay तो हमें चाहिए सॉलिड स्टिक, तो अपने को सॉलिड स्टिक मिल चुकी है, ये रही सॉलिड स्टिक। और अब अपने को चाहिए हे। ये हे क्या होती है भाई? ये थोड़ी घास टाइप सी है ना, शायद ये आग जलाने के काम आएगी जहाँ तक मुझे लग रहा है। चलो देख लेते हैं। और अब क्या करना है अपने को, ये हे तो मिल चुकी है। गेट ए रेजन, रेजन किस काम आता है और ये रेजन होता कैसे है? अ, ये एरो का यार, मुझे एरो कहीं नहीं दिख रहा। ओ, उस तरफ जा रहा है एरो, मैं गलत दिशा में जा रहा था। तो अपने को रेजन, ओ अपने को रेजन भी मिल गया। तो गाइस ये है रेजन, गेट फोर वुड। अब अपने को चाहिए चार लक्कड़ यानी कि वुड। वुड एरो को फॉलो करते हुए चलते हैं हम। अभी तो अपने को आराम से चीज़ें मिल रही है क्योंकि अभी अपना ट्रेनिंग मोड चल रहा है, लेकिन जब हम किसी मैप में जाएंगे ना तो, तो भाई अपनी बैंड ही बजने वाली है। अपने को जितनी भी आइटम है बहुत ढूंढना पड़ेगा। तो खैर अपने को मिल चुकी है चार वुड और अब हमें बनाना है कैंप फायर। मैं अपना कैंप फायर अपने कैंप के पास ही बनाऊंगा, अपने पास सारे आइटम है तो जल्दी से इसे मैं मेक कर देता हूँ। थोड़ा पीछे चला गया तो मैं इस कैंप फायर को इस तरह बनाता हूँ, यहाँ पर सही है। ओ नाइस, क्या सही उजाला हो रहा है। और अब क्या करना है अपने को, well done, okay now cook your food, cook the frog meat. ओ तो हमें जो फ्रॉग मारा था ना उसे हम कुक कर लेते हैं यानी कि बेक कर लेते हैं और आराम से मस्त खाएंगे। ओ नाइस, क्या मस्त कुक हो रहा है ये। हो गया क्या? बड़ी जल्दी बेक हो गया ये फ्रॉग मीट। तो अब इसे हम खाते हैं। और अब क्या करना है हमें, ऑलराइट गाइस, तो हमें मटेरियल का यूज़ करके एक स्मॉल फिशिंग ट्रैप बनाना है जिससे कि हम फिश पकड़ सके। बट बनाना कैसे है? ओके तो मुझे यहाँ क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करना है। ये है स्मॉल फिशिंग ट्रैप, तो हम ये बना सकते हैं। अपने पास बिग लीव है, रैटन है और हे है, तो मैं इसे मेक कर लेता हूँ। अब हमें एक टॉर्च बनानी है अपने कैंप फायर से। अपनी टॉर्च तैयार हो चुकी है और अब चलते हैं तालाब के अंदर अपने फिशिंग ट्रैप को लगाने के लिए। तो मुझे तालाब के बीचों बीच जाना पड़ेगा और यहीं पर मैं लगा देता हूँ ये फिशिंग ट्रैप। पुट कर देते हैं यानी कि इसे, तो मैं यही बीच में लगा देता हूँ इसे। अपना ट्रैप तो लग चुका है, अब इसके अंदर मछलियाँ फंसेगी और हम आराम से खाएंगे। तो अब हम इस ट्रैप को कल आके देखेंगे। और अब अपना टाइम हो चुका है सोने का, तो चलते हैं सोने के लिए गाइस। ये कैंप फायर अपना क्या जलता रहेगा पूरी रात? तो खैर मैं सो जाता हूँ। और ये दूसरी चीज़ क्या है यार, इसे देख लेते हैं एक बार, ये है क्या आखिर। ओह ये अपनी स्टोरेज है, नाइस। तो मैं जो भी सामान होगा ना आलतू फालतू इसके अंदर रख सकता हूँ, ये अच्छी चीज़ है। तो स्टोर करके देखते हैं, बिजली भी रख दी मैंने, ये भी रख देते हैं। तो चलो अब सो जाते हैं जाके। सोने के लिए मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। ओ भाई ये कितनी तेज तेज खराटे मार रहा है और इससे अपनी एनर्जी भी बढ़ रही है। अच्छी बात है यार, सोने से तो एनर्जी बढ़ती है। गुड मॉर्निंग गाइस, तो अपना डे टू स्टार्ट हो चुका है और अपने को ना अब जाना है। ओके ट्रैप को चेक करने जाना है भाई कि उसके अंदर फिश फंसी के नहीं। और ये अपना कैंप फायर बुझ गया भाई, इसके अंदर कितनी कम फायर है। तो मैं चेक कर लेता हूँ भाई फिश है कि नहीं है इसमें। अबे है, ओ मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। ओ नाइस, अपने को दो फिश मिल गई और दो और क्या मिला है अपने को, मुझे चेक करना पड़ेगा। तो अब चलते हैं अपने कैंप में। इन मछलियों को अपने को बेक करना पड़ेगा। ओ नहीं, हम ये सीधे खा सकते हैं। और ये दूसरी चीज़ झिंगुर टाइप सा मिला, ये है क्या पता नहीं यार क्या है इसका नाम भी, तो खैर छोड़ो इसे अभी। तो गाइस अपनी ट्रेनिंग पूरी हो चुकी है, अब हम किसी भी मैप के अंदर सर्वाइव करने के लिए तैयार हो चुके हैं। तो सीधा चलते हैं जंगल मैप। तो ये है जंगल मैप और ये जंगल मैप कितना बड़ा है गाइस। ऑलराइट, तो फाइनली हम जंगल मैप में आ चुके हैं। तो अपने को सबसे पहले बिल्ड करना है एक कैंप, और कैंप बनाने के लिए अपने को चाहिए सॉलिड वुड, बिग लीव्स और रेटन। वैसे अभी मुझे जो कुछ मिल रहा है मैं ले रहा हूँ। यहाँ पर ये मशरूम भी है और अपने को स्टार्टिंग में स्ट्रॉबेरी मिली थी। और ये देखो गाइस यहाँ पर है ये वाटर, तो मैं अपना कैंप ना इसी के पास बनाऊंगा। तो खैर अपने को बिग लीव मिल चुकी है। और ये देखो ये है रेटन्स अपना कैंप बांधने के लिए। और यहाँ पर एक मशरूम है, तो ये मशरूम ले लेता हूँ। यहाँ पर वुड पड़ी है, ये क्या सॉलिड वुड है? ओ गाइस ये है सॉलिड वुड, तो इसे ले जाते हैं। तो मुझे ना ये तालाब के पास यानी कि पॉन्ड के पास ही अपना कैंप बनाना है। तो ये पॉन्ड मुझे मैप में दिख रहा है, इस तरफ है। तो मैं जितनी भी ये वुड है ना वहाँ पर ले जाकर रख देता हूँ। अपने को शायद टोटल पाँच वुड चाहिए। भाई यहाँ पर तो कोई प्लेन जगह ही नहीं है, यहाँ पर चारों तरफ तो पेड़ है, मैं अपना कैंप कैसे बनाऊँ? कोई मुझे खाली जगह ढूंढनी पड़ेगी। इस तरफ चल के देखते हैं, क्या पता कोई खाली जगह मिल जाए। यहाँ पर भी ये पेड़ ही है। ओह ये थोड़ी खाली है। ठीक है गाइस ये ठीक जगह है, तो मैं अपनी ये वुड यहीं पर रख देता हूँ। बाकी मुझे और भी वुड लानी है, एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या क्या आइटम चाहिए। ये रहा कैंप। अभी तो अपने को बहुत सामान चाहिए भाई। सॉलिड वुड चाहिए अपने को, बिग लीव और ये रेटन। चलो जल्दी जल्दी ये सामान ढूंढ के लाते हैं।
भाई कैंप बनाने का सामान ढूंढते ढूंढते रात हो चुकी है, बट मैं रात को कैसे सर्वाइव करूँ यार? अपने पास तो कुछ भी नहीं है, अभी कैंप भी नहीं है, हम कहाँ पर रहेंगे रात को? अपने को रात को तो कहीं सोने का जुगाड़ करना पड़ेगा, बट कहाँ पता नहीं यार, देखते हैं। मैंने पांच सॉलिड वुड तो इकट्ठी कर ली, अपने को और भी सामान चाहिए, बट रात हो गई ना यार, उससे अपने को थोड़ी दिक्कत होगी। तो मैं देख लेता हूँ क्या मैं टॉर्च बना सकता हूँ। नहीं यार, टॉर्च बनाने का मटेरियल अपने पास है नहीं, अपने को वुड चाहिए, पता नहीं कौन सी पतली सी वुड होती है, और अपने को चाहिए है। और बिल्कुल गुप्त अंधेरा हो चुका है गाइस, मैं क्या करूं? लेकिन एक मिनट, कैंप बनाने का पूरा सामान तो अपने पास है, तो क्यों ना हम कैंप बना लें और उसके अंदर आराम से सोए। एक बार चेक कर लेते हैं, मैं बिल्कुल श्योर नहीं हूँ कि अपने पास सामान है कि नहीं। वैसे तो जहाँ तक है, ओह गाइस अपने पास पूरा सामान है, अपने पास पांच सॉलिड वुड है, अपने पास बिग लीव है और रेटन है। तो चलो जल्दी से अपना कैंप बिल्ड कर देते हैं। पर ये कैंप यहाँ पर लग नहीं रहा यार, जब तक ये पूरा ग्रीन नहीं हो जाता ना, वो यहाँ पर लग रहा है, बट यहाँ इतनी पीछे नहीं लगाना, ये जगह ठीक है। ओके तो यहीं पर लगा देते हैं। ये पीछे की तरफ बिल्कुल सेट बैठ रहा है, तो मैं यहीं पर बना देता हूँ ये कैंप। अपना कैंप बन चुका है और ऑटोमेटिकली अपनी गेम भी सेव हो गई। और अपने को ये कैरेट्स मिली है, ये कैरेट अपने खाने के लिए है क्या? वैसे अपना डे टू शुरू हो चुका है और अपने पास जो भी आलतू फालतू सामान है मैं अपने ना कैंप की इन्वेंट्री में रख देता हूँ। वैसे गेम तो अच्छी है, मस्त है और खेलने में भी मज़ा आ रहा है। मुझे कमेंट करके बताना कि ये गेम के मैं आगे के पार्ट बनाऊँ कि नहीं। तो बस आज वाले वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ, अगले वीडियो के लिए बेल आइकन को दबा देना ताकि जो भी मेरे नए गेम का वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.